यह देखे यह बन रहा है जटपट शिम्रा मिर्च अपनिये बिल्कुप बिना पानी के इसमें प्याज भूना एक वो जरूर डाल यह बस क्या केते हैं दाल चीनी का है टुकड़ा इसमें बस स्लेवर उसका ही आता है और कोई ख्रागरा मसाला निंगलता है थोड़े मोटे श जीरा डाला और तुमने थोड़ी प्याज भून ली दो-तीन बारी काटके उसके बाद टुमाटर पीसे दो बार में टुमाटर डाल दिये बिना पानी के उसके बाद आपने डाइस डालती है 80% इनको गल जाना चाहिए बस 80% गल जाएंगे उसके बाद आप यह इसमें यह क दालते हैं और संग में डालते हैं मलाएं बस दो-चार मिनिट छिलाएंगे और सबजी बनके तयार इसको कहते हैं जग पटवागी सबचे बस इसमें फ्लीवर है दाल चीनी का और थोड़ा जीरा जादा पड़ता है थोड़ा साथील जादा पड़ता है वाकि आप फट जो अगर काट रखी तो फट आफट आपको डिटील चाहिए तो आप मेरी किछली बार जो मैंने बनाई थी मेरे लिंक पर जाएए पनीर शिम्ला मिर्च के पर उसको आपको मिल जाएगा और ये मेरी बन के तयार हो गई अब इसे मैं हैनाव खर लेती हूँ बाउर में खा लेती है अब इसे आप चापाती से खाएए या नान रोटी जिस मर्जी से खाएए चावल से विखास अपने बहुत अच्छी बनती है जड़पट वाली पनीर शिम्ला मिर्च तयार है खाएए खिलाएए लाइक किजे शेयर किजे बाई बाई ये लीजिए मेरी थाड़ी लगके तयार होगी है जब गर्मियों में बिल्कुल मन ना कर रहा हो रसोई में जाने का और थोड़ा घर में पनीर पड़ा हो तो जट पड़ बना दीजे और ये हाथ की रोटी दो सेकी और प्लेट लगके तयार होगी डिनर की गर्मियों में बहुत टेंशन है रात को डिनर क्या बनाया जाए क्या खाया जाए बस पनीर रखा है तो फटा फटा आपने दस मिन में ये सबजी तयार कर लिए और ये आपका खाना बनके तयार होगी है फ्रेंट्स आप भी बना ल पनीर के साथ दही और चटनी के साथ